हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। आज मैं बना रही हूँ गाइस gulabjamun. आज मैं इसकी रेसिपी बताऊंगी आपको। आज gulabjamun gulabjamun बना रही हूँ मैं। चलो, मैंने लिया है जी आर बी का gulabjamun पैकेट लिया है। इसको अब मैं कैसे बनाते हैं दिखा दें। चलो पहले हम इसको कट करेंगे गाइस प्लेट के अंदर। हम अच्छे से निकाल लेंगे। फिर इसके अंदर जाएगा दूध, थोड़ा थोड़ा।
रेडी।
मैंने गाइस अभी डो को रेडी कर रेडी कर चुकी हूँ। देखो हमारा इस तरह से होना चाहिए डो, इतना स्मूथ होना चाहिए। अब इसको मैं ढक के रखूंगी पाँच से दस मिनट। गाइस अभी मैं chicken fry का प्रिपरेशन दिखाऊंगी आपको। आज मैं gulabjamun बना रही हूँ और chicken fry बना रही हूँ, चिकन ग्रेवी बना रही हूँ और पुलाव बना रही हूँ गाइस। तो मैं तीनों रेसिपी में आपको आज दिखाऊंगी। जब तक gulabjamun का डो रेडी नहीं होता तब तक मैं आपको chicken fry का प्रिपरेशन दिखाऊंगी। तो पहले मैं चिकन को दो या तीन पानी से अच्छे से धो लिया है। अभी मैं इसके अंदर डालूंगी दही, एक कटोरा दही डालूंगी गाइस। अभी इसमें जाएगा गाइस एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून chicken मसाला पाउडर और एक टेबल स्पून गरम मसाला, दो table spoon red chilli powder और एक टेबल स्पून नमक और एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर। ये पूरा मसाला इसके अंदर जाएगा गाइस। दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर आटा और एक टेबल स्पून मैदा इसके अंदर जाएगा गाइस। थोड़ा विनेगर। अभी हम आ, थोड़ा फूड कलर भी डालूंगी गाइस। ये ऑप्शनल है, आप डालो तो डाल सकते हो, अदरवाइज नहीं, ऑप्शनल है गाइस। अभी इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे गाइस। मैंने इसमें एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। तो अच्छे से मिक्स करके आ, दो एक घंटा इसको मैरिनेट के लिए रखेंगे गाइस। डो रेडी हो चुका है गाइस। अब इस अब हम बनाएंगे छोटे
बॉल।
अब हमारे बॉल रेडी हो गए गाइस, देखिएगा रेडी हो गए। अभी मैं गाइस अब फ्राई पैन में ऑयल जाएगा फ्राई करने के लिए, gulabjamun fry.
अभी ऑयल तो गर्म हो चुका है गाइस, लेकिन गैस के फ्लेम को स्लो ही करना है, लो फ्लेम पे ही करना है इसको, gulabjamun को। अभी हम डालेंगे बॉल डालेंगे, gulabjamun के बॉल डालेंगे।
गाइस मैंने चाशनी के लिए, चाशनी बनाने के लिए मैंने ये पैन रखा है। अब इसमें जाएगा शुगर। मैंने इससे एक एक ग्लास शुगर डाला है और दो ग्लास पानी डाला है गाइस। अब इसके अंदर डालूंगी इलायची का पाउडर। मेरी चाशनी भी पक कर पक के रेडी हो गई। अभी मैं डालूंगी चाशनी के अंदर। अब ये चाशनी के अंदर जा चुके हैं गाइस। अभी इसको रेस्ट करने के लिए मैं दस से पंद्रह मिनट रखूँगी। गाइस मैं अभी पुलाव के लिए पुलाव बना रही हूँ। इसके लिए फर्स्ट जाएगा ऑयल, दो टेबल स्पून ऑयल जाएगा गाइस। के अंदर जाएगा गाइस प्याज। ऑयल थोड़ा गर्म होने के बाद प्याज जाएगा। अभी इसके अंदर जाएगा गाइस ग्रीन चिली, सात छः से सात ग्रीन चिली डाली हूँ मैं इसके अंदर। अभी थोड़ी देर इसको फ्राई होने के लिए रख दूंगी ऐसे ही। अभी ये थोड़ा ब्राउन हो चुका है गाइस। अभी इसमें जाएगा तीन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अभी इसमें जाएगा गाइस पानी, इससे एक पानी जाएगा, एक लोटा पानी जाएगा।
अब मैंने इसमें एक टेबल स्पून नमक डाला है गाइस। आपके टेस्ट के हिसाब से नमक डालिएगा, अपने हिसाब से ही पानी डालिएगा। जितना आप चावल लेंगे उतना वो हिसाब से आप पानी डालेंगे। मैं डेढ़ माप चावल ले रही हूँ, इसलिए मैं एक इससे एक डाली हूँ पानी। आप जितना चावल लेंगे वो हिसाब से आप। अभी पानी पक चुका है गाइस। अभी इसमें जाएगा चावल, राइस जाएगा गाइस। मैंने दो तीन पानी से राइस धोया है गाइस। अब ये पूरा राइस इसमें जाएगा इसमें। अब इसको पकने के लिए रख दूंगी गाइस। अदरक लहसुन के पेस्ट में गाइस मैं तीन छः से सात लौंग डाली थी और तीन पाँच से छः इलायची डाली थी। थोड़ा दालचीनी डालकर अदरक लहसुन के पेस्ट में ही वो डालकर पीस ली थी गाइस। अभी इसको पकने के लिए रख दूंगी। अभी मैंने चिकन धो के इसके अंदर हल्दी और नमक डाल के गाइस इसको थोड़ा सा बॉईल किया, थोड़ा पका लिया। अब इसके अंदर जाएगा रेड चिली पाउडर। अब इसके अंदर दो tablespoon red chilli powder जाएगा गाइस। चिकन मसाला जाएगा गाइस। ये ग्रेवी के लिए है गाइस, चिकन ग्रेवी बना रही हूँ मैं। दो टेबल स्पून चिकन मसाला जाएगा गाइस और एक टेबल स्पून धनिया पाउडर जाएगा, धनिया पाउडर जाएगा। एक टेबल स्पून गरम मसाला जाएगा गाइस। मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
ये देखिए गाइस, मेरा चिकन पक रहा है और इसके अंदर जाएगा ये मसाला। इसके अंदर मैंने डाला है आधा नारियल, अदरक, लहसुन, धनिया पाउडर और इलायची, लौंगा, दालचीनी, ये सब डालकर मैंने पीसा है गाइस। अभी ये मसाला जाएगा चिकन के अंदर। अभी मैंने मसाला डाला है गाइस, इसको दस मिनट पकने के लिए रख दूंगी, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी। हमारा कलरफुल राइस रेडी हो चुका है गाइस, मेरा पुलाव रेडी हो चुका है। ये देखिएगा गाइस, मैंने इसमें थोड़ा सा लास्ट में दम छोड़ने से पहले मैंने इसमें फूड कलर थोड़ा सा डाला था गाइस। ये देखिए कलरफुल राइस मेरा। अभी chicken fry के लिए गाइस तेल मेरा रेडी हो चुका है। अभी जाएगा इसके अंदर chicken fry के लिए जाएगा गाइस। गाइस हमारा chicken fry रेडी हो चुका है, ये देखिएगा। और हमारा सालन भी धुएंदार रेडी हो चुका है। देखिएगा मेरा gulabjamun भी रेडी हो चुका है, ड्राई gulabjamun.